elakakhabar, निरन्तर खोज र खबरदारी।
नमस्ते, नेपाल अमाको जय। मेरा नाम रोहन अग्रवाल है, मैं भारत के महाराष्ट्र नागपुर जिले से आता हूँ। मेरी 22 साल भी आयु है और 3 साल 7 महीने पहले 18 वर्ष की आयु में वाराणसी की पवित्र धरती से वहाँ पे गंगा में स्नान करके मैं एक विश्व भ्रमण की पैदल चल के लिफ्ट लेके यात्रा चालू किया था। मैं वाराणसी चलते हुए मैं भारत के अलग अलग तमाम राज्यों में जा चुका हूँ, तकरीबन 29 राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश। मैं बांग्लादेश देश भी गया और तकरीबन 64 जिला जाते हुए पूरा देश का भ्रमण करने वाला मैं पहला विदेशी नागरिक भी बना। अभी मैं आपके नेपाल में आया हूँ। ढाई महीने पहले दार्चुला सुदूर पश्चिम के माध्यम से मैं अलग अलग सुदूर पश्चिम राज्य गया, फिर अपना लुम्बिनी, फिर कर्नाली, फिर अभी आपके गंडकी प्रदेश में आया हूँ। ये मेरा अभी तक जो यात्रा किया हूँ, अभी मैं बगलुंग में पहुँचा हूँ। बगलुंग में मेरा ये उनतीसवां जिला है जो मैं नेपाल में किया हूँ। अभी तक जो दोस्तों मैं तीन साल सात महीने की यात्रा किया हूँ, तकरीबन बाईस हज़ार किलोमीटर पैदल चल के और कभी कभी लिफ्ट लेके मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ। लिफ्ट मैं कैसे लेता हूँ? कोई भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में नहीं लेता हूँ। कोई रास्ते में कोई यात्री मिलता है जो गाड़ी पे जाता है, कोई बाइक में, कोई कार में, कोई बैलगाड़ी में या कोई ट्रक में, उसमें मैं लिफ्ट लेता हूँ। कोई जंगल में ऐसे कभी फंस गया तो उसमें लेता हूँ। ये जो यात्रा है दोस्तों, ये यात्रा जो मैं कर रहा हूँ, इसका जो उद्देश्य है वो आज आप सब लोगों के लिए ज़रूरी है दोस्तों। मैं जो यात्रा करता हूँ वो यात्रा एक छोटे बच्चे से लेके बड़े आदमी तक, एक गरीब से लेके अमीर तक, एक व्यापारी से लेके किसान तक, वो कोई भी धर्म का हो, कोई भी भाषा का हो, कोई भी जात का हो, लेकिन आज वो एक ऐसी चीज़ है दोस्तों जो कि आज सब लोगों को मालूम है, जो आज हम सब लोगों को जोड़ता है। हम जीवन में जब से आए हैं, जब तक हमारा अंत होगा तब तक हमको एक चीज़ जो कि सब लोगों को जोड़ता है, वो है वातावरण, पर्यावरण। आप सोच के देखिए दोस्तों, आज हम हर चीज़ पर्यावरण से नहीं लेते हैं क्या? जीवन जीने के लिए ऑक्सीजन, पीने के लिए पानी, खाने के लिए खाना, और जो भी आज हम देखते हैं सोचते हैं उस हमको पर्यावरण से ही मिलता है। लेकिन आज हमने पर्यावरण को क्या दिया, या आज अपने दिल से आप प्रश्न पूछिए। अगर मैं अपने दिल से इसका उत्तर दूंगा तो मेरे को लगेगा मैंने पर्यावरण को सिर्फ प्रॉब्लम और पोल्यूशन ही दिया, और ये प्रॉब्लम और पोल्यूशन ये आज हम सबको संकट में ला रहा है अलग अलग रूप में। वो कहीं का भी आदमी हो। आज देखो पहाड़ में लैंडस्लाइड आ रहा है, तटीय इलाके में साइक्लोन आ रहा है, अगर कोई शहर का आदमी है या बीच में आदमी है तो फ्लड आता है। और ये सब जो अलग अलग समस्या है, जैसे कि पानी कभी नहीं आना, कभी भी गर्मी बढ़ना, जो ह्यूमिडिटी बढ़ने बढ़ते जाना, साथ ही साथ जो बहुत सारे टापू है वो पानी में धंसते जाना, ये सब जो समस्या है दोस्तों दिन ब दिन बढ़ते ही जा रही है। अगर इसके बारे में हम लोग और ख़ासतौर पर युवा लोग कुछ नहीं करेंगे तो भविष्य और ख़तरनाक और दिक्कत में आ सकता है। इसके लिए, इसके बारे में लोगों को समझाने के लिए, जन चेतना जगाने के लिए, लोगों को संदेश पहुंचाने के लिए मैं इस यात्रा में आया हूँ। इस यात्रा में फिर मैं अलग अलग स्कूलों में, कॉलेज में, पब्लिक प्लेस में जाके इसके बारे में संदेश देने का मैं कोशिश करता हूँ दोस्तों। जैसे हम छोटी छोटी चीज़ अपने जीवन में अभी से अभी भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप हर दम जो पानी की बोतल कैरी करते हैं, उसके अलावा एक स्टील की बोतल कैरी कर सकते हैं। साथ ही साथ जैसे हम हर जगह पे कंप्लेन करते हैं सरकारों को कि सरकार कुछ नहीं करती, लेकिन आपको अभी से आप लोग क्या कर रहे हो कि सरकार भी हम लोगों में से बनती है, तो आप लोग अपना क्या कर रहे हो ये देखिए। आप हर जगह में थैली बोलते हो कि थैली बैन करो, फैक्ट्री बैन करो, लेकिन आप क्या अपने घर से बाहर जाते हो, क्या अपना खुद का बैग जो कपड़े का कैरी करते हो?
क्या आप एक छोटी चीज़, अब सब लोग बोलते हैं कि चलो बॉटल भारी है, थैला भारी है, बहुत एक्सक्यूज़ बनाते हैं ना, आसान जीवन जीना है हमको। क्या हम एक चीज़, जैसे हम मोबाइल हमारा कैरी हरदम करते हैं, क्या हम मोबाइल कैरी करते हैं तो एक रुमाल कैरी नहीं कर सकते? क्योंकि रुमाल जब हम कैरी नहीं करते तो हम टिश्यू का उपयोग करते हैं और टिश्यू बनता है पेड़ से, और वो पेड़ जब कटते हैं तो हमारा पर्यावरण ही दिक्कत में आता है। ऐसी बहुत सी चीज़ें दोस्तों जो कि हम जीवन में कर सकते हैं जो हम करना नहीं चाहते। आप चिंतन मनन करिएगा, दो मिनट में हम इतना सारा चीज़ नहीं बोल पाएंगे, लेकिन इसलिए जो छोटी सी एक आपको झलक, क्योंकि मेरे अकेले के करने से नहीं होता कुछ, एक के करने से कभी कुछ नहीं होता, एक एक करने से होता है, और इन दोनों में सिर्फ एक का फ़र्क है। इसलिए आपके सबके करने से इस यात्रा में और इस दुनिया में फ़र्क पड़ता है। ऐसा नहीं सोचिएगा कि आपके कुछ भी करने से फ़र्क नहीं पड़ता, सबके करने से फ़र्क पड़ता है। यात्रा में दोस्तों मेरे को अलग अलग तरीके के लोग मिले, सब लोगों ने कोई कोई अलग लोग मिलते, कभी मारते भी है, कभी खाना, कोई भी यात्रा में ऐसे होता है कि खाना नहीं मिलता है बीस बीस घंटे तक, कभी कभी तीस तीस घंटे तक, तीस तीस किलोमीटर तक, उसके ऊपर भी कभी कभी पैदल चलना पड़ता है, इंसान नहीं मिलते, ऐसा भी होता है। कभी कभी अलग तरीके की सिचुएशन होती है, कभी पैसा नहीं रहता जेब में, कभी कोई मदद नहीं करता, ऐसा भी होता है। लेकिन मेरे को स्वामी विवेकानंद जी की एक बहुत खूबसूरत बात याद आती है हरदम, जब वो बोलते थे कि एक ऐसा दिन, एक ऐसा दिन जहाँ आपको दिक्कतों का सामना ना करना पड़े, एक ऐसा दिन जहाँ आपको दिक्कतों का सामना ना करना पड़े, आप समझ सकते हो कि उस दिन पे आप गलत राह पे चल रहे हो। उनका मतलब ये था कि जब आपको ज़िंदगी में आपको मुश्किलात नहीं आएंगी तब तक आप जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि मुश्किल आपको सिखाती है और आपको आगे बढ़ने का राह दिखाती है। इसलिए मैं मानता हूँ कि मुश्किलात जो मेरे जीवन में आती है वो मेरे को सिखाती है, कोई मुश्किल नहीं है, वो सिखाने का एक तरीका है मेरे को लगता है। यात्रा में दोस्तों अभी नेपाल के भी सतहत्तर जिला है पूरे देश में आपके, मैं सतहत्तर जिला तो नहीं जाने का संभव होऊंगा क्योंकि बहुत दुर्गम क्षेत्र भी है, तो पचास जिले जाने का मैं तकरीबन मेरा टारगेट रखा हूँ। उसके बाद फिर मैं Bhutan, Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos, Vietnam, China, Hong Kong, Macau, Mongolia, Russia और साइबेरिया तक ऐसी यात्रा करने का मैं उद्देश्य रखता हूँ। साइबेरिया में दोस्तों शायद आपको मालूम ही होगा एक जगह है ओमियाकॉम बोल के, वो पूरे विश्व का सबसे ठंडा जगह है। वहाँ का जो तापमान है माइनस सेवेंटी टू डिग्री सेल्सियस तक जाता है। इतना ज़्यादा ठंडा जगह होने के कारण आज तक भारत का, नेपाल का, पूरे दक्षिण एशिया का कोई भी व्यक्ति रास्ते के माध्यम से कोई नहीं गया। कोई कोई फ्लाइट से या दूसरे देश होते हुए गया है, लेकिन रास्ते के माध्यम से कोई नहीं गया है। तो तकरीबन वहाँ पे पहुँचूंगा तो पहला व्यक्ति बनूंगा दक्षिण एशिया से, और तकरीबन पाँच साल और मुझे लगेगा ऐसी यात्रा वहाँ तक करने में। दोस्तों मैं पढ़ाई भी करता हूँ, ऐसा नहीं कि पढ़ाई नहीं करता हूँ, पढ़ाई मैं ऑनलाइन माध्यम से करता हूँ। बी कॉम में third year, bachelor of commerce third year, bachelor of arts second year, English honours, ये दोनों ऑनलाइन माध्यम से मैं पढ़ाई करता हूँ। संस्कृत का मैं भी सर्टिफिकेट डिग्री कर रहा हूँ, सर्टिफिकेट कोर्स कर रहा हूँ। और साथ ही साथ मेरे घर में मम्मी पापा है और छोटी बहन है, उनका एक छोटा सा दुकान है। और मेरी यात्रा में लोग ही मदद करते हैं, लोगों की मदद से और लोगों की सहायता से, लोगों के प्यार से ही यात्रा चलती है। घर से मैं ऐसा कोई पैसा नहीं लेता हूँ, जो यात्रा में लोग मेरे को मिलते हैं और जो लोग मेरे को सपोर्ट करते हैं, उनकी मदद से, उनकी सहायता से मेरी यात्रा चलती है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय नेपाल, जय हिंद।
elakhabar, निरन्तर खोज र खबरदारी।